Hello friends, welcome to our youtube channel तैयारी Beginnersकी। इस वीडियो के माध्यम से आपको HTET 2020 एग्ज़ाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी मिलेगी। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हाँ जी, HTET जिले में 28 केंद्रों पर आज और कल बाईस हज़ार तीन सौ उनचास आवेदक देंगे एग्ज़ाम। तो ये हिसार ज़िले की न्यूज़ है। तो हिसार ज़िले की एक आंकड़े हैं। अगर टोटल बच्चों की बात करी जाए तो टोटल तीनों स्तर में जो तीन फेजेज़ में एग्ज़ाम होंगे, पीजीटी, पीआरटी और टीजीटी में, तो उसमें कुल स्टूडेंट जो हैं दो लाख इकसठ हज़ार दो सौ निन्यानवे परीक्षार्थी हैं। अगर हिसार ज़िले की पूछे तो अट्ठाईस जिला केंद्र बनाए गए जहाँ पे परीक्षा होगी, और पूरे प्रदेश भर के सेंटर पूछे जाएँ तो 600 सेंटर बता-, बनाए गए हैं जिनमें ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। HTET जो है तीन लेवल पे होगी, चार शिफ्ट में, ये दो दिन में चार शिफ्ट में ये एग्ज़ाम होंगे। प्रथम लेवल पर पीआरटी के एग्ज़ाम्स होंगे और दूसरे लेवल पर आपके जो टीजीटी के लिए प्रदेश भर के जो बच्चे हैं वो ज़िले में आठ हज़ार पाँच सौ दस परीक्षार्थी तीसरे लेवल में पीजीटी के लिए होंगे, जिसमें सात हज़ार दो सौ परीक्षार्थी हिस्सा लेंगे। टोटल की अगर बात करें तो टोटल में बयासी हज़ार एक सौ पचासी स्टूडेंट्स हैं जो पीजीटी के लिए एग्ज़ाम देने वाले हैं। परीक्षा को नकल रहित बनाने के लिए एक सुरक्षा टीम जैमर हर रूप में हर रूम में एक इनिज-, इन्विजिलेटर के साथ सुप्रिटेंडेंट परीक्षार्थियों पर नज़र रखेंगे। बोर्ड द्वारा गठित फ्लाइंग भी केंद्रों का निरीक्षण करेगी। कोविड से सुरक्षा के लिए सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजिंग व अन्य जरूरी हिदायतों का खासा ध्यान रखा जाएगा। प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर एक हेल्थ टीम रहेगी। परीक्षा केंद्र पर धारा एक सौ चवालीस लागू रहेगी। समझ रहे हैं ना, पांच लोग भी एक जगह इकट्ठे होकर खड़े नहीं हो सकते। परीक्षार्थियों को एडमिट कार्ड पर दी गई हिदायतों व नियमों का पालन करना होगा। किसी भी परीक्षार्थी के पास अनावश्यक वस्तु बरामद हुई तो उस पर तुरंत कार्रवाई होगी, एफआईआर भी हो सकती है। इसलिए कोई भी अनफेयर मीन्स लेकर मत जाइएगा गलती से भी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग बिना जाने हुए कुछ ना कुछ गलती कर जाते हैं जो हम लोग के लिए हानिकारक हो जाती है, इमेज के लिए भी और आपके करियर के लिए भी। तो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अब मुझे पता है कि आपको ये वीडियो देखने का टाइम तो नहीं होगा, फिर भी आग रिमाइंड के लिए ये वीडियो हमने आपके लिए अपलोड किया है कि जिससे आपको एडमिट कार्ड, आपका आधार कार्ड, आपका फ़ोटो सब कुछ साथ ले जाने की याद बनी रहे और कोई भी अनफेयर मीन्स ले जाने की अगर गलती से भी कुछ रख लिया हो, मतलब रखता तो कोई नहीं है, मतलब गलती से ऐसा होता है, कोई जब HTET देने वाले हैं तो एज एन टीचर आप जा रहे हो एग्ज़ाम देने, तो उसमें कुछ भी गलत करने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। कभी-कभी बाई मिस्टेक ऐसा हो जाता है, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। आप सभी के लिए बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं, आपका एग्ज़ाम अच्छा हो।